मोदी सरकार की लापरवाही ने आज सैकड़ों युवाओं को कैदी बना दिया, विदेशियों के हाथों की कठपुतली बना दिया। बेरोजगारी से त्रस्त युवा human trafficking का कैसे हिस्सा बन गए और कैसे मोदी सरकार के नाक के नीचे से सैकड़ों युवाओं को मानव तस्करी कर विदेश ट्रांसफर कर रहे थे। बड़े यूट्यूबर bobbykataria समेत और बड़े चार हस्तियां बेरोजगारी की आड़ में युवाओं को कैसे विदेश भेज रहे थे और मोदी सरकार का बेरोजगारी का घून पीते हुए ये युवाएं जिंदगी, उनकी जिंदगियां ये बर्बाद कर रहे थे। कैसे ये सब मामला चल रहा था और कैसे ये सब कुछ पकड़ा गया है, बताएंगे पूरा मामला इस वीडियो में दोस्तों, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आपका देशनीति में।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा। बेरोजगारी का हाल और हाल से इस हाल से त्रस्त फंसने की इस दिल दहला देने वाली कहानी को जरूर सुनिएगा। एनआईए ने देश भर के पंद्रह स्थानों पे छापेमारी की, पांच बड़े हस्तियों को गिरफ्तार भी किया। वडोदरा के मनीष हिंगू, गोपालगंज के प्रहलाद सिंह, दक्षिण पश्चिम दिल्ली के नबी आलम रे, गुरुग्राम के फेमस यूट्यूबर बलवंत कटारिया उर्फ bobbykataria और चंडीगढ़ के सरताज सिंह को गिरफ्तार किया गया। मामला अंतर्राष्ट्रीय मानव तस्करी और साइबर धोखेधड़ी का आरोप। ये पांच आरोपी भारतीय युवाओं को रोजगार के झूठे वादे पर विदेश ले जा रहे थे। क्या बोल के ले जा रहे थे, उनका एक छोटा सा उदाहरण आप खुद देख लीजिए।
अकाउंटेंट एक चाहिए, मेल फीमेल दोनों में से कोई भी चल जाएगा, बाईस सौ से तीन हजार।
उसकी सैलरी होगी।
अकाउंटेंट चाहिए दो, मेल फीमेल दोनों रहेंगे, पैंतीस सौ से।
फेमस यूट्यूबर बलवंत कटारिया यूट्यूब पे युवाओं को रोजगार का झूठा झांसा देकर विदेश भेजता था। यहाँ से युवाओं को ले जाकर मुख्य रूप से विदेशी नागरिकों की ओर से नियंत्रित और संचालित रैकेट के हिस्से के रूप में golden triangle special economic zone, Laos और कंबोडिया सहित अन्य स्थानों पर फर्जी कॉल सेंटरों के काम करने के लिए मजबूर किया जा रहा था। जांच एजेंसी का कहना है कि यहां से युवाओं को धोखे से ले जाकर विदेश में उनसे क्रेडिट कार्ड धोखेधड़ी, फर्जी ऐप के जरिए क्रिप्टो करेंसी में निवेश के नाम पर ठगी, हनी ट्रैपिंग और अन्य तरह के साइबर फ्रॉड कराया जा रहा था। यहां तक कि दोस्तों उनसे उनका पासपोर्ट, पेपर, डॉक्यूमेंट सब कुछ छीन लिया गया था, लेकिन किसी तरह से वो लोग इंडियन एम्बेसी पहुंचने में कामयाब हो जाते हैं। हालांकि ये खुशकिस्मती रही उनकी, लेकिन उन्होंने भारत पहुंचते ही सबसे पहले ये दावा किया कि अब भी डेढ़ सौ से ज्यादा लोग उस जहन्नुम में फंसे हुए हैं। एनआईए की टीम ने महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, बिहार, गुजरात, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब और चंडीगढ़ में पंद्रह स्थानों पर छापा मारने के बाद इन पांच आरोपियों को पकड़ा था।
एनआईए जो कि खुद सरकारी संस्था है, ईडी सीबीआई की तरह है, लेकिन एनआईए आज भी ईडी सीबीआई की तरह मोदी सरकार के काम करने के आरोपी में गिनती इनकी नहीं होती है। लेकिन इस खबर को जब एनआईए ने सार्वजनिक किया तो सवाल सिर्फ इन बड़े पांच आरोप पर ही नहीं, आरोपियों पर ही नहीं जाएगा, साथ में लपेटे में मोदी सरकार भी आएगी। इक्कीस हजार युवा दोस्तों, इक्कीस हजार युवा अभी तक महज पांच सालों में बेरोजगारी के कारण आत्महत्या कर चुके हैं। वहीं हर तीन घंटे पे एक ना एक युवा बेरोजगारी के मारे आत्महत्या कर ही रहा है। लेकिन इस आत्महत्या से बचने के लिए, इस आत्महत्या का के डर से, बेरोजगारी के डर से कोई भी रास्ता पकड़ने को आज का युवा मजबूर है। युवा के पास बेरोजगारी से लड़ने की ताकत जब खत्म हो जा रही है, तब वो ऐसे झांसे में फंसने को मजबूर हो जा रहा है। प्रहलाद सिंह, नबी आलम रे, सरताज सिंह, मनीष हिंगू और फेमस यूट्यूबर बलवंत कटारिया और bobbykataria जैसे लोग सरकार के इस लापरवाही का कैसे इस्तेमाल करते हैं, उसका जीता जागता सबूत ये खबर है। हालांकि bobbykataria पहले भी जेल जा चुके हैं। 2022 में एक महिला को गाली देने के जुर्म में वो पहले भी जेल जा चुके हैं, हालांकि वो बाद में बाहर आ गए थे। दोस्तों, मोदी सरकार भले ही अपना पल्ला बेरोजगारी जैसे मुद्दे से झाड़ दे, लेकिन ऐसी खबरें जब जब सामने आएगी, मोदी सरकार को आने वाले समय में इतिहास का हवाला देकर नंगा कर दिया जाएगा। क्या लगता है आपको दोस्तों? अपनी राय हमें इस मुद्दे पे कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर करने का भी कोशिश कीजिएगा। अपने दोस्त, परिवारजन, जानकारों को ये वीडियो जरूर सेंड करें ताकि वो भी जान सके कि इन 10 सालों में मोदी सरकार ने क्या-क्या काम किया है और उसका असर अब देश के भविष्य पर किस तरह पड़ रहा है। बाकी चुनाव समेत राजनीति के सारे अपडेट्स के लिए देशनीति को सब्सक्राइब कर लें। थैंक्स ऑप्शन के माध्यम से हमारी थोड़ी आर्थिक सहायता भी जरूर करें। धन्यवाद। वीडियो के आखिर तक बने रहने के लिए आप देख रहे हैं देशनीति, मैं आपके साथ गेटी भाविया। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। वंदे मातरम।